आप इसे लंच में, ब्रेकफास्ट में जब भी छोटी मोटी भूख लगे इसे फटाफट से बनाकर खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और टेस्टी के साथ साथ ये हेल्दी भी है। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। एक कटोरी भर के बारीक वाली सूजी ले लेना है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो एक बार मिक्सी में चला के ले लेना। आधी कटोरी दही डाल देना है, आधी कटोरी पानी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर मैंने बाद में इसके अंदर आधी कटोरी पानी और ऐड किया है और मिक्स करके इसको हमने ढक के पाँच मिनट के लिए साइड में रख देना है। बारीक कटा हुआ प्याज ले लेंगे एक कटोरी में, बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देना है। पनीर मैंने थोड़ा सा क्रश करके डाल दिया है। आप इसके अंदर जो भी आपको सब्जी पसंद है वो आप डाल सकते हो। मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है, साबुत जीरा डाल देना है, स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। इसके बाद हमने सूजी का बैटर ले लेना है जो हमने पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखा था। उसके अंदर सारी सब्जियाँ डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मैंने यहाँ पे आधी कटोरी से भी आधा पानी फिर से ऐड किया है इसके अंदर और अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर दो चुटकी हमने बेकिंग सोडा डाल देना है, जिसे मीठा सोडा भी बोलते हैं, और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। पैन के अंदर हल्का सा बटर या ऑयल डाल देना है। मैंने एक चम्मच करीब डाला है और जो हमारा सूजी का मिक्सचर है वो हमने डाल देना है इसके अंदर और अच्छे से चम्मच की मदद से फैला लेना है। और मीडियम फ्लेम पर हमने दो मिनट के लिए इसको एक साइड से अच्छे से पका लेना है। फिर इसको हमने पलट लेना है। एक मैंने एक प्लेट के ऊपर डाल के इसको पलट के हमने दूसरी साइड से भी एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। और ये हमारा जो tasty healthy नाश्ता है वो बनकर तैयार हो जाएगा। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ईजी रेसिपी और खाने में tasty लगता है। ऐसे ही tasty healthy recipe आप देखना चाहते हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप इसे अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, बहुत ही ईजी और उनको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आप इतना बड़ा साइज़ का नहीं बनाना चाहते तो पैन के अंदर हल्का सा ऑयल या बटर डाल के इसको आप चीले की तरह भी बना सकते हो। उस तरह भी बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। दोनों ही तरीके से आप इसे बना सकते हो, दोनों ही तरीके बहुत ही आसान है और बहुत ही ईजी रेसिपी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। ऐसे ही tasty healthy चटपटी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में बताना कि आपको कैसी रेसिपी देखना पसंद है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे ऐसी ही tasty tasty recipe के साथ।